अभिमन्यु और अक्षरा के बीच हुई अभीर के वजह से लड़ाई, मंजरी ने मांगा अक्षरा से अभीर को। बात हो रही है स्टार प्लस के मोस्ट पॉपुलर शो उडारियां के अपकमिंग ट्रैक में क्या कुछ ट्विस्ट और टर्न्स देखने को मिलेंगे। दोस्तों, अपकमिंग ट्रैक बहुत ही धमाकेदार और दिलचस्प होने वाला है, जहां पर आप देखते हैं कि अक्षरा सबके सामने ये बता देती है कि, कि अभिनव कितना अच्छा इंसान है। अगर आज अभिनव नहीं होता तो शायद अभीर कभी जिंदा ही ना होता। इसी के साथ अक्षरा सबके सामने अभिनव की काफ़ी तारीफ करती है और ये भी बता देती है कि उनके बीच में पति पत्नी जैसा कुछ भी नहीं है, जिसे सुनने के बाद हर किसी के होश उड़ जाते हैं। और आगे आप सभी को देखने को मिलेगा कि अभिमन्यु जैसे ही बाहर जाता है वॉक करने के लिए, उसे याद आता है कि अक्षरा के साथ उसका रिलेशन पहले कैसा था, लेकिन बीच में ही अभिमन्यु को ठोकर लग जाती है, जहां अक्षरा उसे संभालने के लिए पहुंच जाती है। और अभिमन्यु कहता है कि छः साल पहले हमें ऐसे ही ठोकर लगी थी, लेकिन हम एक दूसरे को संभाल नहीं पाए और ना ही संभल पाए। जहां अक्षरा कहती है कि काश मैं छः साल पहले संभल गई होती तो आज बहुत अच्छा होता। और इसी के साथ मेरे सामने तो एक अच्छा इंसान भी था जिसके साथ मैं अपनी पूरी ज़िंदगी बिता सकती थी। अब देखना ये होगा कि क्या अभिनव से अक्षरा को प्यार हो जाएगा। कमेंट सेक्शन में इस ट्रैक को लेकर अपनी राय बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।